नया साल, यानी साल 2021। साल 2021 की शुरुआत होने वाली है। नया साल जीवन में नई खुशियाँ लेकर आए, इस वजह से लोग तरह तरह के उपाय करते हैं, मंगल कामनाओं के साथ नए संकल्प लेते हैं। अगर आप मौजूदा वर्ष की चुनौतियों, संघर्षों और अशुभताओं को नए साल में नहीं लेकर जाना चाहते तो 2021 आने से पहले कुछ चीज़ों को घर से बाहर कर दीजिए। घर में रखी कई अशुभ चीज़ों से बरकत कम हो जाती है। हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे कि घर में कौन सी चीज़ें अशुभता फैलाती हैं। टूटा फर्नीचर। कहा जाता है कि घर में टूटी खाट या पलंग रखने से वैवाहिक जीवन में कलेश होता है। अगर आप चाहते हैं कि नए साल में आपके साथी के साथ आपका जीवन खुशी-खुशी बीते तो घर से टूटा फर्नीचर हटा दे। दूसरी चीज, खराब घड़ी। अगर किसी भी तरह की खराब घड़ी आपके घर में पड़ी है या फिर रुकी हुई घड़ी पड़ी है तो उसे तुरंत घर से निकाल दें। रुकी हुई घड़ी से नकारात्मक ऊर्जा पैदा होती है। अगर आप चाहते हैं कि नए साल में आपका कोई भी काम नहीं अटके तो अपनी बंद घड़ी को जरूर हटा दें। खराब इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम। नए साल पर घर में खराब पड़े पुराने इलेक्ट्रॉनिक सामान को बाहर निकाल दें। खराब आइटम घर में पड़े पड़े कबाड़ बन जाते हैं, जिससे नकारात्मक ऊर्जा पैदा होती है। इसलिए आपके लिए अच्छा होगा कि आप नए साल से पहले इन पुरानी चीज़ों को घर से हटा दें। खंडित मूर्तियाँ। नए साल के स्वागत से पहले पूजा घर अच्छे से साफ कर ले। मंदिर से खंडित मूर्तियाँ हटा दे। टूटी या खंडित मूर्तियाँ घर में रखना अशुभ माना जाता है। टूटे हुए बर्तन। घर में कभी भी टूटे या चटके हुए बर्तन ना रखें। इस नए साल में अपने घर से ऐसे बर्तनों को बाहर निकाल दे जो टूटे हुए हैं। ऐसे बर्तनों को घर में रखना अशुभ माना जाता है। फटे जूते चप्पल। नव वर्ष से पहले घर की सफाई करते समय अपने पुराने और फटे जूतों चप्पलों को बाहर निकालना ना भूलें। फटे जूते और चप्पल घर में नकारात्मक और दुर्भाग्य लाते हैं। टूटा हुआ कांच। घर में किसी भी तरह का कांच टूटा हो तो उसे तुरंत हटा दे, चाहे वो कांच का कोई बर्तन हो, फोटो फ्रेम हो या शीशा। टूटा कांच वास्तु दोष लेकर आता है और इससे मानसिक तनाव भी बना रहता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसे शेयर और लाइक करना ना भूलें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें।